So hello everyone, welcome back to Dinesh Sir Smart Study channel. Now here I am jyoti miss और आज हम एक नए प्रैक्टिस सेट की शुरुआत करने वाले हैं। सो, आज हम करेंगे Practice Set 33। इसमें सिर्फ तीन क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो जो हम इसी लेक्चर में करेंगे फिनिश। तो प्रैक्टिस सेट करने से पहले दो फार्मूला एक और है जो आपको याद करना होगा। तो सपोज अगर क्वेश्चन में दिया रहेगा प्रॉफिट परसेंटेज निकालो, क्या प्रॉफिट परसेंटेज और लॉस परसेंटेज, तो इसका फार्मूला मैं आपको लिखवा रही हूँ। एक तो होगा प्रॉफिट परसेंटेज और एक लॉस परसेंटेज। क्या होता है प्रॉफिट का? Profit upon cost price multiply by 100, और सेम प्रॉफिट की जगह पे क्या लिखोगे आप? Loss upon cost price multiply by 100। तो आपका क्या आ जाएगा? लॉस का फॉर्मूला, लॉस परसेंटेज का फॉर्मूला। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी loss upon cost price multiply by 100। तो ये दो फार्मूला आपको ध्यान में रखना है बच्चों, और इसी का यूज करके हम Practice Set 33 को आज करेंगे फिनिश। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ये आप नोट कर लेना। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया आपको? Mangallal bought a trouser for rupees 400 and a shirt for rupees 200 and sold them for four eight, four hundred forty eight and two fifty respectively. Respectively का मीन्स वर्ड क्या हुआ कि आपका जो शर्ट है, शर्ट का प्राइस कितना है 200 और ट्राउजर कितना दिया आपको 400। तो 400 के लिए क्या आएगा आपका 448 और आपके शर्ट के लिए आएगा 250 रुपीज अमाउंट। ठीक है, मतलब इसमें आपको निकालना क्या है कि कौन सा ट्रांजैक्शन, दोनों में से कौन सा ट्रांजैक्शन ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, ये आपको फाइंड करना है। तो मैं एक तरफ फाइंड करूंगी ट्राउजर का और एक तरफ फाइंड करूंगी शर्ट का। Okay, so now let's start. तो पहले हम लिखेंगे ट्राउजर का ट्रांजैक्शन, यहाँ मैं लिखूंगी ट्राउजर्स ट्रांजैक्शन और यहाँ मैं लिखूंगी शर्ट का, शर्ट ट्रांजैक्शन। तो कॉस्ट प्राइस कितना दिया हुआ शर्ट का, यहाँ पे लिखो कॉस्ट प्राइस इक्वल टू कितना है 400 और सेलिंग प्राइस कितना दिया हुआ है इसका 448। ओके, तो फॉर्मूला क्या आएगा यहाँ पे, profit, profit is equal to selling price minus cost price. Selling price कितना है आपका, सेलिंग प्राइस दिया है आपको 448 माइनस 400 कितना हो जाएगा 48। आपका निकालेंगे प्रॉफिट परसेंटेज, क्या प्रॉफिट परसेंटेज, तो यहाँ पे मैं लिखूंगी प्रॉफिट परसेंटेज is इक्वल टू क्या हो जाएगा profit upon cost price multiply by 100। Profit कितने का हुआ उसे? 48 का बच्चों। कॉस्ट प्राइस कितना था? 400 मल्टीप्लाई बाय 100। ये 20 ये 20 कैंसिल। अब 48 को आप 4 से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ट्वेल्व परसेंटेज। कितना? 12% का प्रॉफिट हुआ। और सेम हम लोग यहाँ पे निकालेंगे शर्ट का। तो शर्ट का कॉस्ट प्राइस कितना दिया है? 200। सेलिंग प्राइस कितना दिया है? 250। तो फॉर्मूला क्या आएगा? प्रॉफिट इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? Selling price minus cost price. Selling price कितना है? 250 माइनस 200, कितना हो गया ये? 50। ओके, तो फॉर्मूला लगाएंगे किसका? प्रॉफिट परसेंटेज का क्या होता है formula? Profit upon cost price multiply by 100, cost price multiply by 100। Profit कितने का हुआ? 50 का। कॉस्ट प्राइस था आपका 250 मल्टीप्लाई बाय 100। ये 10 10 कैंसिल हो गया। ओके, ये कितना हो गया आपका? 500 अपॉन 25, 25 टू ज़ा और ये 0 हो गया, कितना आ गया? 20%। तो दोनों में से किसका ट्रांजैक्शन ज्यादा प्रॉफिटेबल है? शर्ट का है ना, क्योंकि यहाँ पे कितना आया? 12% बच्चों, यहाँ पे कितना आया? 20%। तो ज्यादा किसका हुआ? शर्ट का। तो यहाँ पे आप लिखोगे आंसर में shirt transaction was more profitable, more profitable. Okay, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हो गया। नाउ क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। Ramrao bought a cupboard for rupees 4500 and sold it 4950। और शामराव ने बॉट किया क्या? Sewing machine for rupees 3500 and sold them 3920। Whose transaction was more profitable हमें फाइंड करना है। तो हम लोग सेम करेंगे, पहले एक तरह एक साइड में करेंगे हम किसका? रामराव का ट्रांजैक्शन, और सेकेंड साइड में हम करेंगे शामराव का ट्रांजैक्शन। तो मैं यहाँ पे लिखूंगी रामराव ट्रांजैक्शन, ओके, रामराव ट्रांजैक्शन, और एक साइड में लिखूंगी मैं शामराव ट्रांजैक्शन।
शामराव ट्रांजैक्शन। अब रामराव का कॉस्ट प्राइस कितना था कपबोर्ड का? 4500। सेलिंग प्राइस कितना था? 4950। ओके, क्या हो गया प्रॉफिट? तो प्रॉफिट का फॉर्मूला लगाएंगे, क्या होता है? Profit is equal to selling price minus cost price. Selling price कितना दिया है? 4950, 4950। कॉस्ट प्राइस कितना दिया है? 4500। इसको आप माइनस करोगे, देखो मैं माइनस कर रही हूँ, 4950 माइनस 4500 कितना हो गया ये? 450। कितने का प्रॉफिट हुआ? 450 का। ओके, अब क्या निकालेंगे हम? प्रॉफिट परसेंटेज। क्या निकालेंगे? प्रॉफिट परसेंटेज। फॉर्मूला क्या होता है? Profit upon cost price multiply by 100। मैं लिखूंगी profit upon cost price multiply by 100। Profit कितने का हुआ? 450 का। कॉस्ट प्राइस कितना था? Four thousand nine, four thousand five hundred. कितना? 4500 और मल्टीप्लाई बाय 100। ओके, 2020 कैंसिल हो गया है आपका। 55 वन जा, 45 वन जा, कितना आ गया यहाँ पे? 45 को 1 से कैंसिल कर दिया हमने, कितना आ गया? 10%। कितना आया? 10%। मतलब रामराव का ट्रांजैक्शन का प्रॉफिटेबल कितना आया? 10%। अब निकालेंगे हम लोग इसका शामराव का कितना हुआ, उसका कॉस्ट प्राइस कितना दिया है बच्चों? 3500। सेलिंग प्राइस कितना है? 3920। फॉर्मूला लगाएंगे हम प्रॉफिट का, इज इक्वल टू क्या होता है? Selling price minus cost price. Selling price है 3920 माइनस 3500। ओके, तो प्रॉफिट कितने का हुआ? माइनस कर देंगे हम यहाँ पे 3500, 0240 कितना? 420 का क्या हुआ प्रॉफिट, क्या हो गया प्रॉफिट। अब क्या करेंगे? प्रॉफिट निकालेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज। तो मैं लिखूंगी यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज इक्वल टू क्या होता है? Profit upon, profit upon cost price multiply by 100। Profit कितने का हुआ? 420 का। मैं लिखूंगी 420। कॉस्ट प्राइस क्या था? 3500 मल्टीप्लाई बाय 100। ओके, 2020 कैंसिल हो गया आपका, 420 अपॉन 35, इसको कैंसिल करोगे तो आपका क्या आ जाएगा? प्रॉफिट परसेंटेज। तो इसको हम लोग यहाँ पे कैंसिल कर करेंगे, 35 420। ओके, 35 वन सा क्या हो जाएगा? 35, ये आपका हो जाएगा 12, ये 3, 12 में से 5 गया 7, ये 0, 2 सा हो जाएगा आपका कितना?
सेवेंटी। ओके, कितना आ गया? ट्वेल्व परसेंट। कितना आ गया यहाँ पे आपका? ट्वेल्व परसेंट। तो कौन सा ज़्यादा ज़्यादा है बच्चों? शामराव का ट्रांजैक्शन हो गया ज़्यादा, मतलब उसको प्रॉफिट कितना हुआ? ज़्यादा हो गया दोनों में से। तो मैं यहाँ पे आंसर में लिखूंगी शामराव, यहाँ आंसर में मैं लिखूंगी Shamrao transaction more profitable, Shamrao transaction more profitable. Okay, profitable was लिख दो यहाँ पे, वॉज मोर प्रॉफिटेबल। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी फिनिश हो गया। तो अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर थ्री। क्या दिया हुआ है? Hanif bought one box of fifty apple for rupees four hundred, he sold all the apple at the rate of ten each. यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एक हानिफ ने क्या बॉट किया, फिफ्टी एप्पल्स का बॉक्स बॉट किया जिसका प्राइस कितना था फोर हंड्रेड, और उसने एक एप्पल को टेन रुपीज के हिसाब से क्या किया, सोल्ड कर दिया। तो हमें फाइंड करना है कि उसे लॉस हुआ कि प्रॉफिट हुआ। तो चलो देखते हैं फटाफट। सोल्यूशन में यहाँ पे लिखूंगी Hanif bought fifty apples in rupees four hundred. Okay, और फिर क्या दिया हुआ है, one apple price is equal to ten rupees, है ना। तो फिर अगर फिफ्टी एप्पल का कितना हो जाएगा, fifty apple price is equal to कितना हो जाएगा, फिफ्टी मल्टीप्लाई बाय टेन हो जाएगा फाइव हंड्रेड। तो क्या है, सेलिंग प्राइस क्या हो गया, ज्यादा हो गया ना, और कॉस्ट प्राइस कितना था उसका फोर हंड्रेड। तो हमें क्या हुआ यहाँ पे बच्चों, प्रॉफिट हो गया। क्या हो गया, प्रॉफिट। तो यहाँ पे आप लिखोगे प्रॉफिट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, selling price minus cost price. Selling price था फाइव हंड्रेड, कॉस्ट प्राइस था फोर हंड्रेड, ये कितना आ गया हंड्रेड रुपीज का क्या हुआ उसको प्रॉफिट हो गया। अब निकालेंगे हम क्या, प्रॉफिट परसेंटेज। मैं क्या निकालूंगी यहाँ पे, प्रॉफिट परसेंटेज कितना हो जाएगा, profit upon cost price multiply by hundred. तो प्रॉफिट कितने का हुआ, हंड्रेड का, कॉस्ट प्राइस था four hundred multiply by ten, two zero two zero cancel बच्चों, यहाँ पे आ जाएगा आपका फोर टू ज़ा फोर टू ज़ा हो जाएगा एट, टू कैरी ऑफ टू और फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। ओके, कितना आ गया ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो प्रॉफिट कितना हुआ उसको ट्वेंटी 25% का उसे क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ पे आप लास्ट में आंसर लिखोगे इट्स परसेंटेज, ओके, यहाँ पे लिखोगे इट्स परसेंटेज वॉज 25%। ओके, तो यहाँ पे हमारा, तो यहाँ पे हमारा Practice Set 33 होता है कंप्लीट। तो हमने अभी तक प्रैक्टिस सेट 31, 32 और 33 को फिनिश कर लिया। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए प्रैक्टिस सेट के साथ में बच्चों। So do like, do share, subscribe your favourite YouTube channel that is Dinesh Sir Smart Study. Bye guys, bye.